वेलकम प्यारे बच्चों to the mind map series again. बेटा इस सीरीज में हम लोग Mind Maps के जरिए फिजिक्स के चैप्टर्स का रिवीजन करते हैं। आज हम लोग किस चैप्टर का रिवीजन करने चल रहे हैं? Magnetic Force का। बेटा Mind Maps के जरिए रिवीजन बेस्ट इसलिए माना जाता है क्योंकि आप कम टाइम में पूरे पूरे चैप्टर को रिवाइज कर लेते हो। इसका आपको बेस्ट बेनिफिट तब मिलता है जब आप उस चैप्टर के शॉर्ट नोट्स बना चुके हो, उस चैप्टर को पहले से पढ़ चुके हो। बेटा और जो बाकी लोडेड चैप्टर्स हैं उनके लिए आप लोग इस यूट्यूब चैनल पे Mind Maps नाम की Playlist है, उसमें चले जाओ, उसमें आपको बाकी चैप्टर्स मिल जाएंगे जो जो अब तक लोड हुए हैं। स्टार्ट किया जाए, लेट्स बिगिन। Magnetic Force. बेटा force due to magnetic field किसी मूविंग चार्ज पर निकालने के लिए क्यू वी क्रॉस बी ये फॉर्मूला होता है। यानी अगर कोई चार्ज मोशन में है तो उस पर Magnetic Force निकालने का ये फॉर्मूला होता है। यानी जब आप इसको हटाते हो, क्रॉस प्रोडक्ट को हटाते हो तो क्यू वी साइन थीटा हो जाता है। इसका मतलब Magnetic Force जीरो हो जाएगी अगर चार्ज जीरो हो, वेलोसिटी जीरो हो, फील्ड जीरो हो, इनमें से कुछ भी, या उनके बीच का एंगल, किसके किसके बीच का, वेलोसिटी और magnetic field के बीच का एंगल चाहे जीरो हो जाए चाहे 180 हो जाए, क्योंकि दोनों कंडीशन में साइन थीटा जीरो होता है तो Magnetic Force जीरो हो जाती है। और यही बेटा एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस भी होता है Magnetic Force और इलेक्ट्रिक फोर्स के बीच में। इलेक्ट्रिक फोर्स डायरेक्शन पे डिपेंड नहीं करती, वो मोशन पे डिपेंड नहीं करती, Magnetic Force डिपेंड करती है। बेटा सारी चीज़ों को हम लोग लिखेंगे तब तो फिर बहुत बड़ा हो जाएगा। आप लोग जो जो पॉइंट ऐसे लगे जो आपको आता हो उसमें आप वीडियो को फास्ट रीडिंग पे ले आओ, 1.5x वगैरह पे ले जाओ, और अगर नहीं लगता है, वो चीज़ नहीं पता है तो उसको वहीं पे पॉज करके नोट करते जाओ। तो ये बेसिक डिफरेंस होता है मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फोर्स के बीच में कि वो इलेक्ट्रिक फोर्स वेलोसिटी पर डिपेंड नहीं करती, एंगल पर डिपेंड नहीं करती। Magnetic Force बेटा क्योंकि वेलोसिटी और फील्ड का, magnetic field का क्रॉस प्रोडक्ट है, क्रॉस प्रोडक्ट जब भी आप निकालते हो तो वो एक ऐसा वेक्टर आता है जो उन दोनों वेक्टर्स के प्लेन के परपेंडिकुलर होता है। तो Magnetic Force वेलोसिटी और magnetic field दोनों के ही परपेंडिकुलर होगी। बेटा यही रीज़न भी है कि magnetic field कभी किसी पार्टिकल की स्पीड में कोई चेंज नहीं कर पाता, वो उसके सिर्फ डायरेक्शन को चेंज कर पाता है, वो उसके स्पीड को चेंज नहीं कर पाता। तो ये हमेशा ही वेलोसिटी और फील्ड के परपेंडिकुलर होगा। इनफैक्ट ये कंसेप्ट तो सिंपल वेक्टर्स का है, और चूंकि वो परपेंडिकुलर है इसलिए जब आप इसका डॉट प्रोडक्ट लोगे वेलोसिटी के साथ चाहे फील्ड के साथ, बेटा चूंकि एंगल 90 डिग्री का है और डॉट प्रोडक्ट में कॉस 90 बिकम जीरो, तो इनका डॉट प्रोडक्ट जीरो हो सकता है। बेटा इसी चीज़ को एग्जामिनर आपसे ऐसे भी पूछ सकता है कि एक्सेलरेशन का वेलोसिटी के साथ, एक्सेलरेशन का फील्ड के साथ, तो ऑब्वियसली जो डायरेक्शन फोर्स का है वही डायरेक्शन किसका भी है, एक्सेलरेशन का भी है। तो ये चीज़ हो सकती है। बेटा अगर कोई ऐसा स्पेस है जहां की इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक दोनों फील्ड्स मौजूद हैं तो जो पार्टिकल पर नेट फोर्स लग रही होती है that is called Lorentz force. Lorentz force और कुछ नहीं है, सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड का क्या है, नेट फोर्स है, यानी रिजल्टेंट फोर्स है। तो अगर आप किसी ऐसे स्पेस में चार्ज को मूव करा रहे हो जहां इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक दोनों फील्ड्स हैं, तो जो नेट फोर्स है वो कहलाती है लॉरेंस फोर्स, और आप उसको इलेक्ट्रिक फील्ड की फोर्स और मैग्नेटिक फील्ड की फोर्स का रिजल्टेंट करके निकाल लेते हो। यानी ये हो गया क्यू ई, ये हो गया क्यू वी क्रॉस बी। इसमें और ऐसी कोई बहुत नई बात नहीं है, यही तो वेक्टर्स में रिजल्टेंट के फॉर्म में जाना जाता है। लेकिन हाँ, एक बात जो बेटा आपको इंपॉर्टेंट है जिसको ध्यान रखना है हमेशा, जो कि इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड की फोर्सेस में हमेशा रहेगा, वो ये कि इलेक्ट्रिक फील्ड की फोर्स मोशन पे डिपेंड नहीं करेगी, वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करेगी, एंगल पे डिपेंड नहीं करेगी, जबकि Magnetic Force डिपेंड करती है। अब ले आते हैं बेटा यहाँ से हम लोग इसको इस जगह पर, यहाँ से सीधे आते हैं इस जगह पर। अगर हम किसी चार्ज को मैग्नेटिक फील्ड में, में प्रोजेक्ट करें तो अगर थीटा जीरो डिग्री, मतलब क्या कि वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का एंगल जीरो डिग्री हो तो पाथ उसका स्ट्रेट लाइन होगा। अगर 180 डिग्री है, आप देख सकते हो फिगर में, वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में, तो भी स्ट्रेट लाइन। बेटा ये रटने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, ये कहाँ से आ रहा है, यहाँ से आ रहा है। अगर इनके बीच का एंगल जीरो या 180 है तो फोर जीरो, फोर जीरो, और बेटा फोर जीरो है तो एक्सेलरेशन जीरो, एक्सेलरेशन जीरो है तो वेलोसिटी, वेलोसिटी कांस्टेंट, और वेलोसिटी अगर कांस्टेंट है तो इसका मतलब सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है, that is a straight line. इसका मतलब अगर जीरो या 180 डिग्री से अगर आप पार्टिकल को प्रोजेक्ट करते हो तो पार्टिकल स्ट्रेट लाइन पे चलेगा। अगर आप 90 डिग्री से प्रोजेक्ट करते हो तो सर्कुलर पाथ पे चलेगा, एंगल 90 डिग्री। अगर आप इन तीनों में से कोई भी एंगल नहीं लेते, मतलब ना तो आप जीरो ले रहे हो, ना 90 ले रहे हो, ना 180, इन तीन के अलावा अगर आप कोई भी चौथा एंगल लेते हो तो particle will move on helix. Helix मतलब जैसे ये फिगर हो गई कि वो एक स्प्रिंग, जैसे बेटा आप स्प्रिंग को थोड़ा खींच दो तो वो एक तरह से हेलिकल पाथ बन जाता है, या कह लो वो एक हेलिक्स बन जाता है। इसको चेक करने के लिए इसके जो क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलते हैं उसमें जीरो और 180 को चेक करने के लिए सिंपल जो वेक्टर्स का कंसेप्ट होता है, आप A X upon B X, A Y upon B Y, A Z upon B Z, अगर ये दोनों तीनों का रेशियो एक बराबर है और वो पॉजिटिव है तो वेक्टर्स पैरेलल होते हैं, अगर निगेटिव होता है तो वेक्टर्स एंटी पैरेलल होते हैं। यानी उस कंडीशन में ये पाथ स्ट्रेट लाइन का होगा। डॉट प्रोडक्ट चेक कर लेना, अगर वो जीरो आता है तो इसका मतलब पार्टिकल सर्कुलर पाथ पे चलेगा। ये बेटा मैं उसके उस केसेस बता रहा हूँ जिसमें वेलोसिटी और फील्ड आपको एग्जामिनर दे के पाथ के बारे में पूछेगा। अगर इन तीन में से कोई एंगल नहीं है तो वो केस बनेगा बेटा किस चीज़ का, वो केस बनेगा हेलिक्स का। ठीक है, ये तो हो गया एक जनरल कंसेप्ट। अब साइक्लोट्रॉन यानी जिसमें कि आप पार्टिकल को 90 डिग्री पर प्रोजेक्ट करते हो, वो पार्टिकल सर्कुलर पाथ पे घूमता है। बेटा उसका radius M V upon Q B, इसी मोमेंटम को आप रूट टू एम के भी लिख सकते हो, तो ये हो जाएगा time period that is two pi M upon Q B. और अगर टाइम पीरियड पता है तो one upon time period is frequency, frequency is Q B upon two pi M. यानी बेटा यही होती है, इनफैक्ट जब इसको आप साइक्लोट्रॉन मशीन में रख देते हो तो यही कहलाती है क्या, साइक्लोट्रॉन फ्रीक्वेंसी। आप ये देख सकते हो अपने फॉर्मूले में कि रेडियस तो वेलोसिटी पे डिपेंड कर रहा है, लेकिन टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी डिपेंड नहीं कर रहे। क्या मतलब निकला इस बात का?
कि अगर हम चार्ज को प्रोजेक्ट करें फील्ड में और हमने उसकी वेलोसिटी को बड़ा कर दिया, बढ़ा दिया, तो उसका रेडियस ज़्यादा बड़ा होगा, लेकिन उसका एक चक्कर लगाने में जो टाइम लगेगा बेटा वो क्या होगा, वो सेम होगा, वो कांस्टेंट होगा। यानी टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी इंडिपेंडेंट है वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन से। अब हाँ, ये मत कहना कि सर नहीं प्रोजेक्ट करेंगे तो क्या होगा बेटा, प्रोजेक्ट, ये सारी बातें तब की हो रही हैं जब आपने पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया हुआ है। अगर प्रोजेक्ट ही नहीं कर रहे हैं तो सारी कहानी खत्म। अगर पार्टिकल हेलिकल पाथ पे चल रहा है बेटा, अंडरस्टूड है, अब बात इसकी हो रही है, ठीक है, यानी आपने पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया है, ये रहा फील्ड का डायरेक्शन, ये रहा वेलोसिटी, बीच में कुछ एंगल। तो ये ध्यान रखो कि वेलोसिटी का वो कंपोनेंट जो फील्ड के परपेंडिकुलर होगा वो रिस्पॉन्सिबल होगा उसके सर्कुलर पाथ के लिए, और वेलोसिटी का वो कंपोनेंट जो फील्ड के डायरेक्शन में होगा वो रिस्पॉन्सिबल होगा उसको आगे खींचने के लिए। तो वेलोसिटी का एक कंपोनेंट बेटा इधर ये आएगा, कौन सा, इस फिगर के मुताबिक। अगर हमने एंगल इधर ले लिया होता तो ये साइन की जगह कॉस होता, इसलिए बेटा इस बात को मत रट लेना कि ये साइन थीटा फॉर्मूले में है, नहीं, साइन थीटा इसलिए है क्योंकि आपने वेलोसिटी और फील्ड के बीच का एंगल यहाँ लिया है थीटा। तो ये हो गया we sine theta, ये हो गया we cos theta. तो और कुछ नहीं करना है आपको, बस जो काम वेलोसिटी कर रही थी ऊपर वो काम यहाँ we sine theta करेगा, मतलब वो वेलोसिटी का कंपोनेंट जो कि फील्ड के बेटा क्या है, परपेंडिकुलर है। तो ये रेडियस के लिए जिम्मेदार हो जाएगा। टाइम पीरियड को वेलोसिटी से पहले भी कोई मतलब नहीं था, उसे अब भी कोई मतलब नहीं है। पिच ऑफ हेलिक्स बेटा ये क्या होता है, जितनी देर में पार्टिकल ने अपना एक साइकिल कंप्लीट किया, चार्ज ने अपना एक साइकिल कंप्लीट किया, उतनी देर में वो कितना आगे चला गया, तो ये होता है पिच ऑफ हेलिक्स बेटा। ये आप निकाल सकते हो कैसे, simple v cos theta velocity जिम्मेदार है उसको आगे खींचने के लिए, तो v equal to U plus A T वाला form, sorry S equal to U T plus half A T square वाला फॉर्मूला चला दोगे। बेटा फॉर्मूले से ध्यान आया, आपको एग्जाम चूंकि नज़दीक है, फॉर्मूले के लिए बेटा कंप्लीट फॉर्मूले का लिस्ट और उसका यूज और उसका पूरा एक्सप्लेनेशन आप चले जाओ concepts of physics through formulae, quick revision of physics through formulae बेटा इस नाम की Playlist है, उसमें जाके चेक करो, उसमें सारे फिजिक्स के पूरे फॉर्मूले भी हैं और Telegram channel पे चले जाओगे तो सारे फॉर्मूले आपको वहाँ मिल जाएंगे, आप उसे पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हो और उसको स्टडी कर सकते हो और वो पूरा फॉर्मूले का एक्सप्लेनेशन उस Playlist में मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो Telegram channel भी ज्वाइन कर लो बेटा, और जो माइंड जो सीरीज़ है उसको वहाँ चेक कर लो, जो Playlist है। क्या होता है एक्सपेंडिंग या कॉन्ट्रैक्टिंग हेलिक्स बेटा, ये तब की कंडीशन है जब एक इलेक्ट्रिक फील्ड भी आप अप्लाई कर दो मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में या उसके अपोजिट, क्या फ़र्क पड़ेगा? अगर इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में है तो वो एक फोर्स इस डायरेक्शन में लगाएगा जिसके कारण जो आप अभी तक निकाल रहे थे यूटी से सिंपल, वो आप UT plus half A T square से निकालोगे। तो ये केस बनेगा एक्सपेंडिंग हेलिक्स का u into T plus half A T square.
ठीक है, एक साइकिल कंप्लीट करने में जो टाइम लगा वो है टी, तो हाफ ए टी स्क्वायर उसमें ऐड हो गया। मतलब ये होगा कि जैसे वो ऐसे जा रहा है तो अब वो थोड़ा पहले अगर वो एक सेंटीमीटर गया था तो 1.2, फिर ऐसे बढ़ता चला जाएगा एंड सो ऑन। ये केस होता है एक्सपेंडिंग हेलिक्स का। और यदि आप इलेक्ट्रिक फील्ड को अपोजिट डायरेक्शन में लगा दो मैग्नेटिक फील्ड के, इस डायरेक्शन में, पार्टिकल की वेलोसिटी इस डायरेक्शन में थी, आपने इस डायरेक्शन में लगा दिया, तो आप ध्यान दो बेटा यहाँ पे माइनस साइन आ गया, ये U T plus half A T square वाला ही फॉर्मूला है, बस उस प्लस की जगह बेटा माइनस आ गया। क्यों आ गया? क्योंकि अब रिटार्डेशन है। ठीक है, ये जो केस हो गया वो रिटार्डेशन का केस हो गया। ये फॉर्मूला बेटा किस चीज़ का है? ये फॉर्मूला है जो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फोर्सेस को आप आपस में कंपेयर करते हो। जैसे ये दो चार्जेस हैं, इनको अगर आप V, V one V two velocity से प्रोजेक्ट करो तो इनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी होगी वन कूलम्स लॉ के मुताबिक, और इनके बीच में MAGNETIC FORCE भी होगी, वो ये फॉर्मूले से। जब आप इसका रेशियो लेते हो और फिर म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट को आप सी स्क्वायर के टर्म्स में लेके आते हो तो आपको ये फॉर्मूला मिलता है, यानी इनका रेशियो लेने पर। और यहीं से बेटा एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट निकल के आता है कि जो MAGNETIC FORCE होती है वो इलेक्ट्रिक फोर्स के अपेक्षा बहुत छोटी होती है। क्यों? क्योंकि जब तुम पार्टिकल की वेलोसिटी दोगे 10 मीटर पर सेकेंड, 20 मीटर पर सेकेंड, 100 मीटर पर सेकेंड, लेकिन नीचे क्या है, वेलोसिटी ऑफ लाइट टेन की पावर एट, उसका स्क्वायर, तो ये टर्म बहुत बड़ा हो जाता है। इसीलिए कहा जाता है कि जो इन जनरल जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होती है वो MAGNETIC FORCE से बहुत बड़ी होती है। ठीक है बेटा, ये जो इनमें जो भी ऐसे फॉर्मूले दिख रहे हैं जो आपको नहीं पता हो बेटा, वीडियो को पॉज करके उसको आप नोट कर लो। और ये जो पूरा Mind Map है ये भी Telegram channel पर अवेलेबल है, उसको लेकर के आप बेस्ट रिवीजन कर सकते हो। Mind Maps के जरिए रिवीजन बेस्ट माना जाता है। चलो अब इधर आ जाते हैं बेटा। मास स्पेक्ट्रोमीटर ये एक तरह की एक डिवाइस होती है जो कि चार्जेस को या पार्टिकल्स को अलग-अलग करने के लिए इस्तेमाल होती है। करते क्या है इसमें, इधर से जैसे ये फील्ड, फील्ड सिर्फ इस लाइन के इधर है, मैग्नेटिक फील्ड सिर्फ इस लाइन के इधर है, यहाँ फील्ड नहीं है। तो यहाँ से आपने चार्जेस को ऐसे प्रोजेक्ट किया तो न्यूट्रॉन सीधे निकल गया, मतलब यहाँ पे आपको चार्जलेस पार्टिकल मिल जाएंगे। अब बेटा आप फोर्स देखोगे इस इलेक्ट्रॉन पर किधर आएगी, इलेक्ट्रॉन के मोशन की दिशा में हाथ को फैलाया, बेटा फील्ड की तरफ मोड़ा, नीचे आना चाहिए था अगर पॉजिटिव चार्ज होता, निगेटिव चार्ज है इसलिए ऊपर, तो इलेक्ट्रॉन ऐसे ऊपर चला गया और प्रोटॉन और अल्फा दोनों नीचे की तरफ मुड़ेंगे, लेकिन रेडियस आप अल्फा का ज़्यादा देखोगे बेटा। ऐसा क्यों? क्योंकि अल्फा यानी उसका मास फोर टाइम्स हो जाएगा, चार्ज डबल, तो रेडियस उसका अल्फा से ज़्यादा, अल्फा का प्रोटॉन से ज़्यादा हो जाएगा। मतलब ये निकला कि मास स्पेक्ट्रोमीटर के जरिए आप इन पार्टिकल्स को सेपरेट कर सकते हो। यानी इधर अगर आपके पास ये चार पार्टिकल्स हों तो आप जब उसको प्रोजेक्ट करोगे तो आपको इधर न्यूट्रॉन यानी चार्जलेस पार्टिकल, इधर नेगेटिव पार्टिकल और इधर आपको पॉजिटिव पार्टिकल मिल जाएंगे। तो मास, जो मास स्पेक्ट्रोग्राफ है या मास स्पेक्ट्रोमीटर है बेटा, उसका यही यूज़ है कि वो पार्टिकल्स को सेपरेट कर दे।
ठीक है बेटा, ये हम लोग थोड़ा फास्ट रिवीजन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अपना पर्पस ही Mind Maps के जरिए रिवीजन है। बाकी बेटा आपने जो चैप्टर्स ऐसे पढ़ लिए होंगे तो उनके लिए आप physics moonshot का जो ऐप है बेटा वो डाउनलोड करके रखो, उसमें आप सारे अपने डाउट्स भी पूछ सकते हो, प्लस उसमें फिजिक्स के टेस्ट पेपर्स लोडेड हैं, वो भी आप कर सकते हो। क्या होता है बेटा डेविएशन? डेविएशन मतलब मान लो सिर्फ इतने स्पेस के अंदर magnetic field है, ऐसे ये दो, दो लाइन दिख रही हैं जो सिर्फ इतने में magnetic field है, magnetic field ना तो इधर है ना तो इधर है। चार्ज को आपने ऐसे प्रोजेक्ट किया तो जितनी देर तक वो फील्ड के अंदर है उतनी देर तक वो सर्कल का पाथ है, उसके बाद वो टेंजेंट निकल जाएगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे सर्कुलर मोशन में होता है कि अगर आप धागे को काट दो तो पार्टिकल स्ट्रेट लाइन पे चला जाएगा, टेंजेंट चला जाएगा। तो अब अगर ये डेविएशन निकाला जाए, डेविएशन मतलब हुआ कि पार्टिकल तो जा इधर रहा था, अब वो इधर जाने लगा, तो दैट इज कॉल्ड डेविएशन। तो ये डेविएशन अगर डी यानी ये थिकनेस, ये अगर रेडियस से कम है या उसके बराबर है तो ये डेविएशन होगा, और अगर इससे ज़्यादा है बेटा डी आर से बड़ा है, मतलब ये जो रेडियस है उस जित मान लो अगर रेडियस चाहिए इसको 10 सेंटीमीटर का और ये चौड़ाई इधर 10 सेंटीमीटर से ज़्यादा है, 20 सेंटीमीटर है, तो पार्टिकल ऐसे सर्कुलर पाथ पे घूमते हुए हाफ सर्कल कंप्लीट करके बाहर आ जाएगा, यानी उस कंडीशन में उसका डेविएशन हो जाएगा 180 डिग्री का। ठीक है, तो बेटा ये दो कंडीशन बनती हैं डेविएशन में, या तो ये कंडीशन होती है जिसमें फील्ड इस, इस रीजन में है, ऐसे वर्टिकल में कह सकते हैं आप, और एक होता है ऐसे कि हॉरिजॉन्टल गैप है, इसके बीच में फील्ड मौजूद है, पार्टिकल यहाँ से ऐसे निकलेगा। तो जितनी देर तक वो इस फील्ड के अंदर है उतनी देर तक वो सर्कल का हिस्सा है, तो यहाँ से वो ऐसे जाएगा, ऐसे बाहर निकल गया, तो ये डेविएशन, ये डेविएशन एंगल। तो अगर डी लेस देन आर है तो बेटा deviation will be cos inverse R minus D upon this one, और डी अगर टू आर से बड़ा है तो फिर वही कंडीशन हो जाएगी कि वो सर, सेमी सर्कल कंप्लीट करके बाहर निकल जाएगा। तो डेविएशन के बेटा ये फॉर्मूले आपको ध्यान रखने हैं। फॉर्मूले का पूरा सेट आपको बेटा अपने आप बना लेना चाहिए, नहीं तो वो पीडीएफ फॉर्म में ले लो और वहाँ से अपना पूरा लेक्चर, पूरा चैप्टर तैयार रखो। मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर, बेटा उसमें कि उसमें एक टॉर्क लगता है जो कॉइल पर, वो torque N I A B sine theta in fact होता है, लेकिन उसमें 90 डिग्री रखा जाता है, इसलिए साइन थीटा को वन ले लेते हैं आप। तो number of turns, current, area, field, ये टॉर्शनल कांस्टेंट हो गया जो उसको मोड़ने पर, जो जैसे जो कॉयल है उसके मोड़ने पर जो ट्विस्ट आता है, जैसे एसएचएम में होता है। बेटा एसएचएम का भी Mind Map series में आप जाओगे तो उसमें आपको एसएचएम का पूरा एक Mind Map मिल जाएगा, वहाँ से आप रिवाइज कर सकते हो। ये टॉर्शनल कांस्टेंट हो गया, ये एंगल, और वहाँ से फिर आपने थीटा अपॉन आई निकाला तो ये आ गया। ठीक है, तो ये बेटा फटाफट हम लोगों ने फास्ट रिवाइज किया Mind Map को, किसके, magnetic field के। अब बेटा आप लोग इसका फटाफट नोट्स बना लो। Physics moonshot का जो ऐप है बेटा उसको डाउनलोड करके रखो, उसमें आप अपने फ्रीली डाउट पूछ सकते हो, उसमें टेस्ट दे सकते हो, और उसमें चैप्टर वाइज आपको कोर्सेज मिलेंगे, जैसे सर्कुलर मोशन हो गया, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स हो गया, बहुत नॉमिनल रेट्स पर, बहुत नॉमिनल रेट पे उसमें कंप्लीट चैप्टर्स हैं जिसमें कि आप बिल्कुल बेसिक से लेकर के कॉम्पिटिटिव लेवल तक जा सकते हो, along with assignment, along with test. वो आप ऐप पे जा करके चेक भी कर सकते हो। बेटा इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, इसमें और भी इसी तरह के अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। ठीक है, Keep studying, God bless you. अच्छे से मेहनत करो, एक बढ़िया रैंक से सिलेक्शन निकालो।